Hello friends, welcome back to my channel. आज की सिलाई क्लास में हम सीखेंगे kurti cutting. 30 से लेके 36 तक कुर्ती जो नॉर्मल कुर्ती होती है उसकी cutting आज इस वीडियो में आपको पूरा जानकारी मिलेगी फ्रेंड्स। तो मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, तो वीडियो का पूरा देखिए। तो सबसे पहले kurti cutting से पहले हम इसकी मेजरमेंट जान लेते हैं। लेंथ रहेगी हमारी फुल, शोल्डर 13 इंच है, चेस्ट रहेगी 32 इंच, वेस्ट 28 इंच है, हिप हमारा 34 इंच और दामन रहेगा 10 इंच। तो आपको सारे मेजरमेंट इस तरह से पहले ले लेनी है। उसके बाद कुर्ती को, कुर्ती के ऊपर हमें मेजरमेंट डालना है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कुर्ती को हमें फोल्ड किस तरह से करना होता है। तो सबसे पहले अगर आप लेंथ फुल भी रखे हैं तो भी आपको पहले लेंथ देखना पड़ता है कि किधर से हमारा लेंथ ज़्यादा आ रही है या कम आ रही है। तो अभी मैंने पेपर को अलग तरफ से मैंने फोल्ड कर लिया है, जो लंबाई इस तरह से हमें जो है लंबाई ज़्यादा मिलेगी। तो मुझे यहाँ पे लेंथ फुल रखना है। यहाँ पे 27 इंच इसकी लंबाई आ रही है, तो ये काफ़ी है। तो चलिए अभी हम छोटे से जो पेपर से मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगी फ्रेंड्स। तो आपको सबसे पहले इस तरह से डबल फोल्ड करना है, उसके बाद और एक बार हमें फोल्ड कर लेना है। तो ये इस तरह से हमारा टोटल 4 फोल्ड हो जाएगा। इससे हमारा दोनों पार्ट बैक और फ्रंट कट के निकल जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे 4 फोल्ड है, ये फोल्ड है, इसको हम कट कर लेंगे। तो इसी तरह से आपको फोल्ड करना है पेपर में। तो चलिए मैं यहाँ पे और एक पेपर ले लेती हूँ आपको दिखाने के लिए कि हमें किस तरह से लेना है। तो जिस तरह से मैंने इस पेपर को फोल्ड किया है सेम इसी तरह से मैं इस पेपर को भी फोल्ड कर लूंगी। ये देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। अभी मैं इस पेपर को अच्छे से सेट करते हुए इसके बीच में रख लूंगी। तो चलिए पेपर को मैं ओपन कर लेती हूँ और इसको मैं सेंटर में इस तरह से मिलाते हुए इसको रख लेना है। बिल्कुल इसी तरह से हमें जब kurti cutting करेंगे तो इस तरह से हमें मिलाना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा 4 फोल्ड निकल चुके हैं। तो इस तरह से हमें एक ही बार कट करने से फ्रंट और बैक दोनों पार्ट हमें मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं cutting दिखा रही हूँ, तो मैं एक पार्ट को निकाल रही हूँ। यहाँ पे मैं फ्रंट पार्ट की cutting करूंगी। तो वीडियो के बाद में पता चलेगा कि मैं पहले फ्रंट की cutting क्यों कर रही हूँ गाइस। तो सबसे पहले आपकी हिप की साइज जो सबसे ज़्यादा होती है तो उसको जितना भी आपकी हिप है उसमें 4 डिवाइड करके जितना भी आपका आता है उसमें प्लस 2 इंच करके आप कपड़े को अच्छे से चौड़ाई में रख लें। उसके बाद हम लेंथ मेजर करेंगे। तो लेंथ को हमें फुल ही रखना है इस तरह से। उसके बाद हम शोल्डर की नाप देख लेते हैं। तो यहाँ पे शोल्डर हमारा 13 इंच है, तो 13 का हमें हाफ लेना है। तो इस तरह से आप इंची टेप को फोल्ड कर लें। इस तरह से हमें 13 का हाफ मिल जाता है। तो यहाँ पे शोल्डर हमारा 6.5 इंच निकल के आए हैं। तो यहाँ पे अभी हम मार्क करेंगे 6.5 इंच पे।
इस तरह से मार्क कर लेना है। अभी जितना हमारा शोल्डर है, उतना हम आर्म होल की भी लंबाई हम मार्क करेंगे। इससे क्या है कि फिटिंग बहुत अच्छी आता है। बिल्कुल इसी तरह से आपको मार्क कर लेना है। इसमें भी हम 6.5 इंच मार्क कर लेंगे। अभी इन आर्म होल की शेप को जो है, एक बॉक्स का शेप दे देते हैं। इस तरह से मिला लीजिए। उसके बाद जो चेस्ट की लाइन है, वहाँ से हमें फुल बस्ट की लाइन मार्क करनी है। तो यहाँ पे मेरा 2.5 इंच आएगा। क्योंकि मैंने बॉडी से भी आप मेजरमेंट ले रखी थी। आप चाहें तो बॉडी से भी डायरेक्ट शोल्डर से आपका फुल वेस्ट का लेंथ मार्क करते हुए आप मेजरमेंट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फुल बस्ट का लाइन को इस तरह से सीधे में पहले मिला लेनी है। इस तरह से आपको सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद चेस्ट लाइन को भी हमें सीधा कर देना है। उसके बाद हमें वेस्ट की लाइन मार्क करनी है। तो आप डायरेक्ट बॉडी से भी मेजरमेंट ले सकते हैं कि वेस्ट आप कितना रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं 14 इंच पे मार्क कर रही हूँ वेस्ट। इसकी एक फॉर्मूला भी है फ्रेंड्स, आप अगर 30 से लेके 35 तक की अगर है चेस्ट तो आप 6 इंच की जो दूरियां लगा सकते हैं। अगर 35 से 40, 48 तक है तो आप 7 इंच पे इसकी दूरियां लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं हिप का लेंथ मार्क कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं हिप 20 इंच पर रख रही हूँ। आप चाहें तो 21 22 इंच पे आप रख सकते हैं। तो आप डायरेक्ट बॉडी मेजरमेंट के अनुसार भी आप हिप की लेंथ ले सकते हैं और जैसे मैंने फॉर्मूला में बताया उस तरह से चेस्ट और वेस्ट की दूरी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर चेस्ट का लाइन, फुल बस्ट, वेस्ट और हिप का लाइन पहले ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद हमें बॉडी मेजरमेंट डालना है। तो ये सब लाइनिंग करने के बाद चलिए सबसे पहले हम चेस्ट लाइन को देखते हैं। तो हमारा चेस्ट है 32 इंच। तो इंची टेप को आपको इस तरह से डबल में 32 इंच पर रखना है। उसके बाद इसकी डबल करते हुए और एक बार इसको फोल्ड लगा लेना है। तो इस तरह से हमारा इसकी जो चौथाई भाग है वो हमारा निकल के आ जाते हैं। तो आपको जितना भी आपका चेस्ट है उसमें फोर डिवाइड करना है और जितना भी आता है तो यहाँ पे बत्तीस का जो चौथाई हिस्सा निकला है वो है आठ इंच, उसमें हाफ इंच की लूजिंग डालना है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से लूजिंग हाफ इंच की लूजिंग डालते हुए सारे मेजरमेंट बॉडी की मेजरमेंट में हमें फिटिंग के नाप देने हैं। तो इस तरह से हमें डेढ़ इंच की सिलाई मार्जिन लगा दी है। तो सेम इसी तरह से जितना हमारा चेस्ट है उतना हमें फुल बस्ट की जो मेजरमेंट है उसमें भी हमें डालना है। तो फुल बस्ट भी हमारा साढ़े एट इंच पे रहेगा।
उसके बाद हम वेस्ट की मार्क करेंगे। तो वेस्ट हमारा 28 इंच है। तो जहाँ पर भी हमारा 28 है, वहाँ पे इस तरह से इंची टेप को फोर फोल्ड लगा लेना है। और अगले तरफ़ से जितना भी हमारा निकला है तो हमारे यहाँ पे सेवन इंच निकल के आया है। तो इसमें हाफ़ इंच की लूजिंग ऐड करते हुए हमें फिटिंग की मार्क लगा लेनी है। प्लस इसमें डेढ़ इंच हमें सिलाई मार्जिन डालना है। तो इसी तरह से अभी हमें हिप की भी मार्क करनी है। तो हिप हमारा चौंतीस इंच है। तो इंची टेप में हमें चौंतीस इंच पे इस तरह से डबल करके रखना है। उसके बाद और एक बार फोल्ड लगा लेना है इस तरह से। और सामने की तरफ़ जितना भी हमारा आया, यहाँ पे साढ़े आठ इंच हमारा आया तो इसमें हाफ़ इंच की लूजिंग डालेंगे तो ये हमारा हो जाएगा नौ इंच। तो इस तरह से हमें नौ इंच पे इस फिटिंग की निशान डालना है, प्लस इसमें डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन डाल देनी है। तो यहाँ पे दामन में मैं यहाँ पे टेन इंच पे मार्क करूँगी। अब यहाँ पे तो मेरा कम पड़ रहा है तो मैं यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे इसकी निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह से आपको सारे लाइन को मिला लेनी है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो गाइस ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले पहुँच पाए। तो इस तरह से मैंने जितना भी फिटिंग की मेज़रमेंट है उसको पहले मिला लिया। उसके बाद जो सिलाई मार्जिन की लाइन है उसको भी हम मिला लेंगे। इस तरह से आपको सिलाई मार्जिन की लाइन को भी मिला लेना है। उसके बाद जो हमारा आर्म होल है तो आर्म होल को जितना भी हमने आर्म होल लिया है फ्रेंड्स, इसका जो मिडिल पॉइंट है इसमें हमें एक मार्क लगाना है। इस तरह से हमें मार्क करना है। उसके बाद हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ एक निशान डालना है, जो कि हमारा फ्रंट पार्ट की आर्म होल की निशान है। उसके बाद हमें कोने में से एक इंच की निशान देना है, जो हमारा बैक आर्म होल का निशान लगेगा। इस तरह से आपको ड्रॉ करना है। उसके बाद जो हाफ़ इंच हमने अंदर की तरफ़ ड्रॉ किया था, उसको भी इस तरह से आपको मार्क कर देना है, जो कि हमारा रहेगा फ्रंट आर्म होल की निशान। तो इस तरह से आपको दोनों आर्म होल की निशान को ड्रॉ कर लेना है। बिल्कुल इसी तरह से आप ड्रॉ कर लें। उसके बाद आप नेक कितना रखना चाहते हैं वो देख लीजिए। आपको जितना आपको पसंद है, आप बोट नेक रखना चाहते हैं या डीप नेक। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल गला बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैं नेक की जो विड्थ रख रही हूँ वो थ्री इंच। उसके बाद इसकी लेंथ रखूँगी फोर इंच। उसके बाद सिंपली आपको एक बॉक्स बना लेनी है इस तरह से, और इसके बाद एक राउंड शेप दे देनी है। तो ये नॉर्मल नेक के लिए है।
उसके बाद और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई हूँ फ्रेंड्स, जो हमारा जो चेस्ट है गाइस, दरअसल क्या होता है, जब हम चेस्ट पे हम जब मार्क करते हैं तो इस तरह से हमारा ये तिरछा हो जाता है। तो आपको तिरछा नहीं करना है, ये रॉन्ग है एकदम। तो आपको जो चेस्ट और ये फुल बस्ट है इसको आपको सीधे में मिलाना है। तो यहाँ पे पूरा मेजरमेंट हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया है। सिंपली अब हम इसको कटिंग करेंगे। तो हमारा जो बैक पार्ट वाला आर्म होल था उससे पहले हम कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से आपको पहले कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर जो हमारा फिटिंग के निशान है वहाँ पे एक नोच लगा देंगे। इस तरह से आप कट लगा लीजिए छोटे छोटे। तो अभी मैंने कट भी लगा लिया है। अभी हम जो बैक पार्ट निकाले थे उसके ऊपर हमें फ्रंट पार्ट को रखना है। तो आपको मार्क कर लीजिए फ्रंट और बैक कौन सा है। यहाँ पे गाइस हम फ्रंट पार्ट को हाफ इंच नीचे की तरफ रखेंगे, क्योंकि हमारा जो बैक पार्ट होता है ना उसमें हाफ इंच हम ज्यादा लेते हैं। उससे क्या होता है कि हमारा शोल्डर जो है ऊपर नीचे इस तरह से आगे पीछे नहीं होता है और हमारे कंधे में अच्छे से चिपक के रहता है। तो इस तरह से मैं पहले इसलिए मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करती हूँ।
यहाँ पे फ्रंट पार्ट को रखते हुए मैंने मार्किंग कर ली है। अभी हम इसके नेक की लंबाई रखेंगे, वो है तीन इंच, और इसको अच्छे से एक बॉक्स का शेप देते हुए राउंड शेप दे देना है। उसके बाद सिंपली हमें जो हमारा फ्रंट पार्ट की आर्म होल है उसको हम कट के अलग कर लेते हैं। उसके बाद आप बैक पार्ट को भी कटिंग कर लीजिए। तो यहाँ पे ये निकल चुका है, इसकी अभी हम नेक की भी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा नेक की कटिंग हो चुकी है। अभी जो बैक पार्ट है उसको भी हम कट कर लिए हैं। ये देखिए दोनों पार्ट हमारा कट के रेडी हो चुका है। इसी तरह से हमारे फ्रंट और बैक दोनों पार्ट निकल के आ चुके हैं। तो आज की जो kurti cutting की जो वीडियो है आपको क्लास कैसा लगा अब ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। Thank you.